हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आज मैं आपको बताऊंगा दूध में अजवाइन डालकर पीने के फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, दूध में अजवाइन डालकर पीने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जिन लोगों को लंबे समय से कब्ज की समस्या रहती है उनके लिए अजवाइन वाला दूध पीना काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। क्या आप जानते हो अजवाइन वाला दूध पीना कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है? आज की वीडियो के माध्यम से आप जान जाओगे। अजवाइन के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, साथ ही में यह शरीर को हील करने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। जब आप इसके अंदर दूध डालते हो या फिर दूध के साथ में अजवाइन खाते हो तो दूध का पोषण और ज़्यादा बढ़ जाता है। यह दूध शरीर में उत्पन्न होने वाली सूजन को कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। साथ ही साथ जो लंबे समय से थकान होती है उससे भी राहत दिलाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो आज हम जानते हैं अजवाइन वाले दूध के और सारे फ़ायदों के बारे में। वैसे तो दोस्तों इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन आज हम आपको सिर्फ कुछ चुनिंदा फ़ायदों के बारे में बताएंगे जिसके बारे में जानकर आपको अत्यंत खुशी होगी। सबसे पहला फ़ायदा होता है हड्डियों को मजबूत करने के लिए। अजवाइन वाला दूध सबसे पहले तो आपकी हड्डियों को फ़ायदा देता है। दरअसल इसके अंदर कैल्शियम के साथ साथ पोटासियम जैसे तत्व भी शामिल होते हैं जो कि हड्डियों को मजबूत दिलाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। अगर आप हड्डियों से किसी तरह के दर्द से परेशान हैं, वो भी लंबे समय से, तो आप अजवाइन वाला दूध पी सकते हैं। यह आपकी शारीरिक ताकत को बढ़ाता है और आपकी हड्डियों की पावर को स्ट्रॉन्ग करने में भी मदद करता है। दोस्तों, इसका दूसरा फ़ायदा होता है जोड़ों से राहत दिलाने के लिए। जोड़ों के दर्द में अजवाइन वाला दूध पीना काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दरअसल सर्दियों के दिनों में अक्सर लोगों को जोड़ों के दर्द की शिकायत, गठिया बाई की शिकायत देखने को मिलती है। ऐसे में जोड़ों के दर्द से राहत पाने के लिए रोजाना के तौर पर अजवाइन वाला दूध मिलाकर आप पिएं। इससे आपके शरीर के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी गुण बढ़ जाएंगे और जो इन्फेक्शन बढ़ रहा है, दर्द हो रहा है, उसमें आपको जल्दी से जल्दी राहत मिल जाएगी। दोस्तों, इसका तीसरा फ़ायदा होता है दिन भर की थकान को दूर करने के लिए। अक्सर लंबे समय से अगर आप काम कर रहे हैं तो आप रात के समय में थक जाते हैं या फिर आपका शरीर दर्द महसूस करने लगता है। ऐसे में आप दूध का सेवन करें। दूध का सेवन करने से आपको दर्द भी कम होगा और दिमाग को रिलैक्स करने में भी मदद मिलेगी। इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो कि शरीर के दर्द को कम करने में मदद करते हैं, साथ ही में नींद को बेहतर करने में भी ये काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। दोस्तों, इसका चौथा फ़ायदा होता है मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, उसको तेज़ करने के लिए। मेटाबॉलिज्म तेज़ करने से अजवाइन वाला दूध काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यह आपके पाचन क्रिया को बेहतर करता है, खाना पचाने में मदद करता है। इसी तरह से मेटाबॉलिक एक्टिविटी को बढ़ाकर कब्ज और मोटापे की शिकायत को कम करने में यह आपकी मदद करता है, जिसकी वजह से आपका पाचन सिस्टम बेहतर हो जाएगा और आपको काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स महसूस होगा।
इस तरीके से दोस्तों आप जान सकते हैं दूध में अजवाइन डालकर पीने के फ़ायदों के बारे में। अब मैं आपको तरीका बताता हूँ किस तरीके से आपको दूध के अंदर अजवाइन को डालकर पीना है। रोज़ाना सुबह सुबह आप एक गिलास दूध लें, उसको थोड़ा सा गर्म करें। हल्का सा जैसे ही वो गर्म होना स्टार्ट हो तो उसमें आप आधा चम्मच से लेकर एक चम्मच की मात्रा में अजवाइन डाल दें और अच्छी प्रकार से उसे पकने दें। इसके बाद आपको इस दूध को उतारना है, हल्का सा इसे आप छान लें। छानने के बाद आप अजवाइन को खा भी सकते हैं, अदरवाइज़ आप उस दूध को पी सकते हैं। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आप दिन या रात एक समय अजवाइन वाला दूध सेवन करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।